करेंगी स्क्रीन पर दिख रहे हैं विटा यह समझो आगे पूरा दो तिन यूनिट अपना कॉंचा पिसी में जाने वाले अब देखो अब पॉस्ट कितने टाइप्स की होती हैं देखो वाइट दिख रहे हैं पुरा यह समय एक्सली तो नहीं आ रही है ना हाँ देखो देखो कॉस्ट अकाउंटिंग में लागत बोलते हो ठीक है कॉस्ट कितने टाइप में अपने कॉस्ट को डिवाइट करेंगे पहला देखो प्राइम कॉस्ट हिंदी में बोलते हैं मूल लागत सेकेंड देखो वर्क कॉस्ट कि वर्क कॉस्ट को हिंदी में बोलते हैं कार खाना उपर ही याद रखना ये कार खाना जो फैक्टरी की कॉस्ट इसको एक और नम देते हैं फैक्टरी कॉस्ट एक कॉस्ट होती है अब देखो अब ये जितनी भी कॉस्ट होंगी सपोज जो प्राइम कॉस्ट है मैं यानि मूल लागत कार खाना लागत अब ये वी ने दो दो बाच में होंगी डारेक्ट और इंडारेक्ट प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष डारेक्ष में सेम वैसे ही जो फैक्ट्री कॉस्ट होती है होगी वह भी दो टैप की ऑफिट और इंडारेक्ट लिखूं कॉस्ट को बियो डारेक्ट का मतलब यहन पे उस कौस्ट से होगा जो हमको पता है कि कि सीज कि लिए यूज होई है ईसे एक्सपेंज जिस का हमको पता है कि कि वह कौनसे चीज के प्रोड़क्शन में उसका यूज हो रहा है और इंडारिक्स में क्या होगा हम यह डिफ्रेंटियेट नहीं कर पाएंगे कि उसका कौनसे चीज में एक्स्पेंस हुआ है सपोस्ट अगर एक टेक्स्टाइल इंडस्ट्री है कपड़े की इंडस्ट्री है तो वहां पे जो धागा वगरा होगा थ्रेड फिर जो रॉम अटेरियल क्या होगा कच्छा माल उसका मलब खुद कॉटन होगा यह फिर सिल्क होगा यह जूट होगा होगा तो उस चीज को बनाने में जो समान यूज हो अर्न अब जिससे अपन को lat audld खुर्शा लेकिन वह कहां बन रहे हैं तो अब फैक्टरी का jud पर सिर्फ कपड़े नी भन रहे हैं कुछ और चीजा में उसमें साथ साथ में हूँर्म किसी और चीज का यहां फिर जैसे लाइटिंग पावर है है ना लेबर है तो यह जरूरी निया कि वो सिर्फ पर्टिकुलर उसमें यूज हो किसी में और में वो यूज हो सकते हैं तो ऐसी कॉस्ट जिसको डिफ्रेंशियेट करना मिश्किल हो जाएगा की वो कौनसे चीज में कितना यूज हो ए तो ऐसी को स्ट को इंडारेक्ट बोलेंगे और वो कॉस्ट जो पता चलती है कि कौनसे चीज के प्रोडक्षन में उसका कट डूБश वह हो जाती है डारेक्ट कॉस्ट यहां तक किसी को डाउट है अब आगे देखो तो टॉपिक अपन जो कर रहे हैं एलोकेशन एकाउंटिंग है ना उपरिवेक के लिए लेखांकन तो अब जो भी कॉस्ट आएगी उसको अपन डिस्ट्रिब्यूट करेंगे तो इसमें हम डिस्ट्रिब्यूट करेंगे एक प्राइमरी में और एक सेकेंड को क्या बोलते हैं हिंदी में बताओ प्राइमरी इन शॉट ये समझना अभी जिसका फर्स्ट डिस्ट्रिब्यूट करेंगे अलोकेट करनें कॉस्ट को और सेकेंडरी मीन्स जो फर्स्ट कोस्ट जो हमने अलोकेट किये प्राइमरी में उसको फिर से अलोकेट करना रियलोकेट फिर से करना है ना बातना किसको जो प्राइमरी कोस्ट है उसमें जो एलोकेट किया था अब उसको फिर से रियलोकेट करना प्राइमरी को वह जाएग से केंडरी कॉस्ट अब देखो इसमें अब देखो इसमें अब देखो इसमें चाप्टर एट निकालो अपने निकाला सबने चैप्टर एट ओवरेट स्वालम अब देखो एग्जाप्टर वन के जस्ट पहले एक चार्ट बनाऊगा देखो जैसे उपभोग्य स्टोर्स मतलब कंजुमेबल स्टोर्स तो प्रत्यक्ष विशलेशन अर्थाद वास्ति विए मतलब डारेक्ट नान फोर्टो के से सेंड करूंब ना देखो इसमें फिर जैसे यह जो कॉस्ट के नाम दियें इन कॉस्ट को हमको इस बेश पे डिस्ट्रिब्यूट करना है और जब हम इसको इस बेश पे डिस्ट्रिब्यूट करेंगे तो वो हो जाएगी प्राइमरी कॉस्ट देखो इसमें जैसे पहला दिया है कंज्यूमेबल स्टोर को डारेक्टली डारेक्ट एनिलाइज मतलब जब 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 जिस कॉस्ट से रिलेटेड होगा उसको उसी कॉस्ट में डालना है डारेक्ट एनिलिसिस मतलब प्रत्यक्स विस्टिशलिशन नेक्स देखो फिर क्या लिखा है सामगरी हस्तन वे हैं मटेरियल हैंडलिंग चार्जिस यह याद रखना है आपको प्राक्टिकल पॉइंट ओफ यू से इसको किस बेस पर डिस्टिब्यूट करने बोलाएं वेट ओफ मटेरियल नेक्स देखो स्टोर सिवाएं स्टोर सर्विस स्टोर कीपिंग एक्स्पेंसेस तो वैल्यू आफ स्टोर के अकॉर्डिंग करना है थार्ड फॉर्थ देखो किराया रेंट और रेट तो रेंट को किस पर देने जमीन का शेत्र मतब फ्लोर और स्पेस के एकॉर्डिंग सपोस्ट अगर रेंट आ रहा है आप लोगों का 35003 तीन फ्लोर का तो आप उसको डिवाइट करोगे उसके फ्लोर के अकॉर्डिंग मतब टोटल बिल्डिंग का अगर रेंट फाइफ है और उस बिल् सब्सक्राइब प्रकाश अगर यूनिट नहीं दिया है कुश्चन में तो फ्लोर के अकॉर्डिंग कर देना अगर मालो तीन अजार लेक्रिसिटी बिलाए और मालो उस बिल्डिंग में रूम्स कितने हैं दस या पांच तो उसके अकॉर्डिंग उसको डिवाइट कर दिना या कितने गंडे चला था ऊसके अकॉर्डिंग सेम देखो उलेक्ट्रिक पावर है फिर इंश्यॉरंस दिया है फिर डैप्रिसीशन दिया है विद्द दिया है तो यह सब किसव बिल्सक्राइब करोगे यह देखो मशीन की वेल्यू के कॉर्डिंग अगर क्यांटीन एक्सम हैं तो इंप्लोई के एकॉर्डिंग फिर क्रच एक्सपेंसे जैसे शुग्रव क्रच एक्सपेंसे समस्ते हैं जो मैरेड वुमन्स होती है तो अपने बेबी को महां रखती है वो फिर यातायाद सेवाई वेड ट्रांसपोर्टेशन वगरा तो किलोमेटर के एकॉर्डिंग कितने किलोमेटर चल रहा है इंटर्नल ट्रांसपोर्ट का देखो यह सब बेस है इस बेस पे डिवाइड होगा तो जिस बेस पे हम डिवाइड कर रहे हैं फिलाल यह है प्राइमरी ठीक है यह प्राइमरी एलोकेशन है कि किसी को डाउट है यहां तक देखो एक प्राक्टिकल सौल करते हैं प्राइमरी देखो ऐसे प्रोफॉर्मा बनता है इसका यहां पर देखो आइटम्स लिखेंगे जो अपन डिस्ट्रिब्यूट कर रहे हैं बेस मतलब यह वाला बेस देखो शीट पर देखो यह आधार जो अभिभाजन का आधार होगा वोगा यह बेस फिर यह एमाउंट होगा और इस एमाउंट को अपन ऐसे डिस्ट्रिब्यूट करेंगे अपन जो भी अभी टॉपिक्स पढ़ेंगे तो दो ही डिपार्टमेंट पढ़ेंगे एक प्रोड़क्शन और एक सर्विस इसके बाद क्या करते हैं जो सर्विस में माउंट आता है सिवाएं वाले में उसको जब मैं फिर से डिस्ट्रिब्यूट करूंगी प्रोड़क्शन में तो वो सेकेंडरी डिस्ट्रिब्यूशन कहलाएगा यह अभी कौन सा चल रहा है प्राइमरी प्रात्मिक याद रखना सेकेंडरी क्या होगा यह एलोकेशन होने के बाद सर्विस डिपार्टमिंट के कॉस्ट को मैं फिर से डिस्ट्रिब्यूट कर दूंगी प्रोड़क्शन में वो हो जाएगा सेकेंडरी प्राइमरी और सेकेंडरी का समझ में आया डिफ्रेंस बिट्वीन यस मैं चलो कोशन देखो यह वाला हां एक और पर रिपीट कर दीजिए और पहले प्राइमरी समझो अपन जो प्राक्टिकल करेंगे ने समझ में आएगा प्राइमरी में बस यह समझो कि यह जो एक्समेंस है इसको हमको डिस्ट्रिब्यूट करना है ठीक जो फर्स्ट डिस इसको हमको डिस्ट्रिब्यूट करना है बताओ यह देखो रेंट फॉर्थ पॉइंट किराया एवं दर किस पर डाला है जमीन का शेत्र तो देखो यह एरिया दिया है नीचे देखो यह जो next following information दिये है वो देखो देखा किस पर डिस पंदरा फिर क्या दिया है ग्यारा नौ और पांच इसका रेशियो निकलेगा देखो यहां पर वर्किंग नोट एरिया क्या दिया है पंदरा सो दिया है फिल ग्यारा सो फिल नौ सो और पांच सो तो बेस क्या हुआ जीरो जीरो अगर अटा दोगे तो फिफ्टीन इस्टू इस्टू 11 इस्टू 9 इस्टू 5 तो यह रेशियो है तो पंदरा ग्यारा नौ पांच इन चारों का टोटल का रूख इतना एगा थर्टी फाइब फॉर फंदरा और ग्यारा कितना होते हैं मैं टोटल फॉर्टी आएगा सब्स करेंगे तो चारों यह मैं यह फॉर्टी आया अब देखो रेंट पांच हजार था टोटल तो यहां बेस में लिखोगे एरिया वाइस मतलब शेत्र फल लिखोगे टोटल कितना है अमाउंट पांच हजार ठीक अब इसको डिवाइट कर देंगे इस रेशियो में तो 5000 को देखो कैसे कैलकुलेट करते हैं रेशियो किसी को नहीं पता है तो देखो 5000 को मल्टिप्लाइ करना किस से देखो ए यह ए का कितना दिया था पंदरा तो 5000 इंटू 15 कि डिवाइट बाइट क्या करोगे 40 करो कितना और टी यह एक और तरीका होता है करने का देखो टोटल इमाउंट कितना था 5000 इसको डिवाइट कर दो 40 से कितना यह 5000 को अगर डिवाइट करोगे 40 से तो 125 ठीक है यह 125 आगया तो 125 इंटू अब 15 करो मैं 1 8 7 5 सेम फिर 125 इंटू 11 1375 फिर 125 इंटू 9 करो सेम 125 इंटू 5 6 25 आ रहे समझ में कॉस निकालना देखो यह तरीके से भी निकाल सकते हो या इस तरीके से भी 5000 इंटू 11 करो और फिर उसको डिवाइट कर दो किस से 40 से या फिर डारेक्ट 5000 को डिवाइट कर लो 40 से जो सिंगल इमाउंट है गा उसको उसके रेशियो से मल्टिप्लाय करते जाओं किसी को डाउट है यहां तक नो मैं नो मैं अब नेक्स देखो रेंट के बाद क्या दिया है रिपेर तो सेकेंड पॉइंट रिपेर को किसमें डिस्ट्रिब्यूट करने बोलाए देखो बेस देखो कहां दिया है देखो रिपेर्स मैं एट नंबर वाला हां देखो ना एलोकेशन एक्च्वल्स वाला वास्तविक दिया है एक्च्वल लेकिन बाजू में क्या दिया है देखो अब एक्च्वल क्या क्या लिखा है देखो सम्यंत्र का मूल्य कितना दिया है आठ छे चार दो 8000, 6000, 4000, 2000 तो डारेक्ट इसको अगर मैं शॉर्टकट में लिखूं तो क्या लिखूंगी 8 is to 6 is to 4 is to 2 यहां लिख लो value of plant टोटल इमाउंट है 4000 चलो इसको calculate करो आठ छे चार और दो कितना होदा है टोटल 20 हाँ तो अब दो option है अपने पास यह देखो repairs वाले के लिए अब दो option है अपने पास total amount है 4000 और ratio का total आ रहा है 20 so 4000 को divide करो 20 से कितना आएगा 200 आया तो देखो अब यहां पे 200 into 8 कितना होगा 1600 yes ma'am yes ma'am 200 into 6 1200 200 into 4 800 or 200 into 2 400 clear रहे है यहां तो next देखो repairs के बाद डेप्रिसेशन डेप्रिसेशन किस पर लगता है बताओ assets में capital values में और plant value मतलब देखो यह 9th point संपत्ति का मूल्य है न जितने का तो value of plant पही लगेगा कितने का दिया है देखो double two five zero अब देखो value of plant फिर से वही है जो इसमें माम एका 900 900 अब का आरा है बी का 675 येस माम बी का और सी का 450 और और डी डी तो अभी नहीं का 225 आरा में मैं नेक्स देखो अब डैप्री सेशन हो गया डैप्री सेशन के बाद लाइट दिया है लाइट को किस पर डिस्टिव्यूट करोगे देखो यहां पर देखो यहां पर देखो शीट में यह देखो विद्यत बिंदों की संख्याँ यहां फिर जमे शेत्रवडगओ आप लोगों के पास क्या दियालाइट के लिए मैं एर्या हाँ क्यों के यूनिट दियान आप लोगों के पास तो क्या करोगे ओड ए्रीपे है अघर फ़र्स्वार्ट उपशन नहीं है तो आप लोग?!" रेशियो इसका जैसे फर्स्ट वाले का था ने रेंट वाले का हुआ ही है फिफ्टीन इस्टू लेवन इस्टू नाइन इस्टू फाइफ करो डिवाइट करो 600 को पहले डिवाइट कर दो 40 से लाइट के लिए फिर 40 को मुल्टिप्लाइ करो 15 से 14 तू 15 600 600 को तो डिस्टूब्यूट करना है माम 225 माम एक का 225 हाँ यस माम एक का 225 तू 15 तू 25 तू 15 तू 25 तू 15 तू हाँ 165 हाँ फिर 15 इंटू नाइन करो 25 तू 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 25 इस पर लेना प्लांट वैल्यू पर हमेशा क्योंकि पावर हमेशा उस मशीन के रिगार्डिंग होगी कि कितना पावर यूज हुआ उस मशीन में कितना पावर यूज हो रहा है उस मशीन में लाइटनिंग अलग होगी पावर अलग होगी याद रखना लाइट हमेशा एरिया वाइस लेना अगर यूनिट्स नहीं दिया है तो पावर में भी यूनिट्स नहीं दिया है तो प्लांट वैल्यू के इस आप से लेना तो इस तू फोर इस तू तू यहानि कितना है 20 का बेस दे रहा है 4500 को डिवाइट करो जल्दी से 20 से 225 225 225 चलो जल्दी से उसको रेशो में दो 225 इंटू 8 करो 1800 निक्स निकालो जल्दी से मैं 1350 1350 फिर कितना रहा है 225 इंटू 4 900 900 900 900 और 225 इंटू 2 450 450 नेक्स देखो अब यह फिफ्ट हो क्या पावर सिक्स्त देखो अब सुपर्वीजिन सुपर्वीजिन किस पर लोगे यह देखो नंबर ऑफ इंप्लॉइस पर है न उनको सुपर्वाइज करेंगे तो इंप्लॉइस कितने चालेश तीज बीस दस मतलब जाएगा तो चार तीन दो एट कितना होगा दस हो जाएगा सुपर्वीजिन को नंबर ऑफ इंपलॉईस पे लिया तोटल अमाउंट है सुपर वीजिन का 7500 यानि 750 इंटू 4 करोगे वो आएगा 3000 फिर करोगे 750 इंटू 3 2250 फिर 750 इंटू 2 1500 और 750 इंटू 1 750 आगे देखो इसमें आगे देखो इसमें आगे देखो cukोआ आगे खाल आगे प्टेखास ऩंददद्दद्दा वेल